So hello everyone, once again welcome back to an video. So जितने भी स्टूडेंट्स यार JEE 2024 second sorry first attempt का एग्जाम दे रहे हैं, यानी कि 24 जनवरी को सबसे पहले B B arch and B planning वालों का एग्जाम हुआ एंड उसके बाद फिर 27 तारीख से B tech and B E and B tech यानी कि इंजीनियरिंग कोर्स के लिए आपका JEE Mains का एग्जाम स्टार्ट है, यानी कि 27 को होगा, उसके बाद फिर 28 नहीं 29 को आज हो रहा है, उसके बाद फिर 30 को, 31 को एंड फर्स्ट ऑफ फरवरी को लास्ट डे एग्जाम है बी ई एंड बी टेक वालों का, है ना। तो आखिरकार सबसे बिगेस्ट डाउट कि हमारा आंसर की कब आएगा, लेकिन सबसे बिगेस्ट कि हमारा रिजल्ट कब आएगा, है ना, ताकि रिजल्ट को देख करके हम जो है जस्ट सेकेंड Attempt के लिए पूरा निश्चिंत होकर के हम जो है अपना प्रिपरेशन स्टार्ट करें, है ना। तो इस चीज़ को लेकर के यार इस वीडियो में बात करने वाले आंसर की आपका कब रिलीज होगा, फाइनल आंसर की, है ना। वैसे यार बहुत सारे यानी कि आंसर की आप लोग तो मिला लिए होंगे, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट कोचिंग इंस्टीट्यूट अपने अपने तरफ से आंसर की रिलीज कर रहे होते हैं। आकाश का भी हो गया, बायजूस की तरफ से हो गया, है ना, अन अकेडमी हो गया, फिजिक्स वाला हो गया, एल हो गया, रेजोनेंस हो गया कोटा में, है ना। सारे कोचिंग अपने अपने तरफ से आंसर की रिलीज कर रहे होते हैं हर एक दिन का, यानी कि सत्ताईस जनवरी का शिफ्ट वन का आंसर की ये है, है ना, अट्ठाईस सत्ताईस जनवरी का शिफ्ट टू का यानी कि इवनिंग शिफ्ट का आंसर की ये है। लेकिन फाइनली ऑफिशियली यानी कि ऑफिशियल nta की तरफ से कब आएगा, इसके साथ साथ एग्जाम फाइनली आपका रिजल्ट कब आएगा, तो इस चीज़ को लेकर के बात करने वाले हैं। इससे पहले चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि JEE Mains 2024 से रिलेटेड हर एक छोटी से छोटी अपडेट के साथ साथ यार आपको जब तक कॉलेज में एडमिशन नहीं हो हो जाता है, अभी फ़र्स्ट Attempt का एग्जाम हो रहा है, है ना, जैसे जैसे यार आप लोग देख रहे होंगे कि हर एक शिफ्ट के बाद जो है मैं analysis वीडियो डाल रहा हूँ, कट ऑफ से रिलेटेड हो गया, इंपॉर्टेंट चैप्टर हो गया, सेकेंड Attempt में क्या कुछ होने वाला है, मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल क्या कुछ जो है वेरी कर रहा होगा, ये सबसे रिलेटेड जो है सारा वीडियो मिलता रहेगा। एंड सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जब फाइनली आपका एग्जाम हो जाएगा उसके बाद फिर फाइनल जो काउंसलिंग होता है, जो कि जोसा काउंसलिंग, सी सेप काउंसलिंग, जिसके बेसिस पे आपको कॉलेजेस को चॉइस फिलिंग करना होता है, उसके बाद फिर आपको कॉलेज का अलॉटमेंट होता है, जिसमें कि बहुत सारे जो है बहुत सारे मिस्टेक कर देते हैं, यानी कि आपका रैंक अगर जो एक लाख है थोड़ा सा भी मिस्टेक करते हो तो आपको चार लाख रैंक वाला आपको कॉलेज मिलेगा, यानी कि घटिया कॉलेज आपको मिल रहा होगा, आपका रैंक बहुत ही अच्छा गया है ताकि आपको बहुत ही अच्छा कॉलेज मिले, लेकिन आप थोड़ा सा मिस्टेक करोगे आपका बहुत ही पीछे वाला कॉलेज मिल जाएगा, है ना। तो इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस इन सभी चीज़ों से रिलेटेड पूरा काउंसलिंग मैं करवाऊंगा। सो, चलो फाइनली वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आंसर की की बात करूँ, पिछले दो तीन सालों से मैं जो है वीडियो बना रहा हूँ, दो तीन सालों का nta का रिकॉर्ड रहा है कि जिस दिन आपका लास्ट डेट का एग्जाम होता है ना, यानी कि लास्ट डे फ़र्स्ट Attempt का एग्जाम किस दिन है आपका, फर्स्ट ऑफ फरवरी को है, सत्ताईस, उनतीस, तीस, इकतीस एंड फर्स्ट फरवरी को, फरवरी को लास्ट दिन का एग्जाम है बीई बीटेक वालों का। तो लास्ट दिन लास्ट डे जिस दिन एग्जाम होता है ना उसके तीन दिन के बाद, यानी कि मिनिमम दो दिन एंड मैक्सिमम तीन दिन के बाद जो है आपका ऑफिशियल आंसर की nta की तरफ से रिलीज कर दिया जाता है, जिसमें कि हर एक शिफ्ट का पूरा जो एक पीडीएफ ही रहता है, इसमें हर एक शिफ्ट का आपका रहता है कि हाँ सत्ताईस जनवरी के मॉर्निंग शिफ्ट का जो है ये आंसर की है, इस क्वेश्चन का ये आंसर, इस क्वेश्चन का ये आंसर, ताकि आप लोग एग्जैक्ट मैच कर पाओगे कि आपका कितना मार्क्स एग्जैक्ट JEE Mains में आने वाला है ना। एंड उसके बाद तो यानी कि आप समझ सकते हो एक तारीख को आपका लास्ट दिन एग्जाम है, तो दो तीन नहीं चार, या तो तीन को या फिर चार को कंफर्म जो आपका nta की तरफ से प्रोविजनल आंसर की रिलीज रिलीज होगा, है ना। सबसे पहले प्रोविजनल आंसर की रिलीज होता है एंड उसके बाद फिर यार फाइनली ऑफिशियल एंटर की आंसर की रिलीज होता है, जो कि जिसमें कि ऑफिशियल आंसर की के साथ साथ आपका रिस्पॉन्स शीट भी आपका रिलीज होता है। यानी कि रिस्पॉन्स शीट में क्या होता है कि आप, आपने जिस क्वेश्चन का आंसर जो आपने सेलेक्ट किया हुआ है वो भी आपको उसमें दिया हुआ रहता है ना। तो वो एक सप्ताह के बाद रिलीज होगा। सबसे पहले तीन दिन के बाद, दो से तीन दिन के बाद जो आपका प्रोविजनल आंसर की रिलीज होगा एंड उसके बाद फिर एक सप्ताह के बाद जो आपका ऑफिशियल आंसर की विथ आपका रिस्पॉन्स शीट के साथ आपका रिलीज हो रहा होगा, है ना, जिसमें कि आपने जो क्वेश्चंस का जो आंसर आपने सेलेक्ट किया हुआ है वो भी पूरा पेपर ही आपका डाउनलोड करके आपको मिल जाता है। एंड कौन सा क्वेश्चंस का कौन सा एग्जैक्ट आंसर है वो भी आपको पता चल जाएगा। एंड अब ये बात करें कि आखिरकार प्रोविजनल आंसर की एंड ऑफिशियल आंसर की आपको पता चल गया। अब ये फाइनली बात करें कि रिजल्ट के बारे में, रिजल्ट आखिरकार कितने दिन आता बाद आता है ना। तो रिजल्ट की यार बात करें तो आपका जिस दिन ऑफिशियल आंसर की आता है उसके जस्ट दो से तीन दिनों के बाद फिर से जो आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाता है ना। तो यानी कि यार एक्सपेक्टेड अगर जो मैं बात करूँ ना तो एक तारीख को लास्ट डेट एग्जाम है, सात से आठ दिन के बाद फाइनल आंसर किया आएगा ऑफिशियल आंसर की एंड रिस्पॉन्स शीट। तो आप मान सकते हो कि लगभग दस से पहले पहले तो कंफर्म आ जाएगा एंड उसके बाद फिर दो से तीन दिन के बाद यानी कि बारह तारीख तक रिजल्ट आपका आ सकता है। बारह यानी कि बारह से पंद्रह के बीच में कंफर्म है, या तो फिर बारह को आए या फिर तेरह को आए या फिर चौदह को आए, यही दो से तीन दिन में जो फाइनली आपका रिजल्ट भी ऑफिशियली आ जाएगा, है ना। सो यही सारा है पूरा जो आपका डेट होने वाला है प्रोविजनल आंसर की का एंड ऑफिशियल आंसर की का विथ रिस्पॉन्स शीट के साथ आपका एंड फाइनली रिजल्ट का भी। बाकी आप लोग जैसे ही फाइनली nta की तरफ से कुछ भी ऑफिशियल अपडेट आती है तो मैं जो है आपको अपडेट कर ही दूंगा। सो बाकी बस इस वीडियो में यार यहीं पे एंड करते हैं। बाकी आपको आगे और भी बहुत सारे अपडेट्स एंड इन्फॉर्मेशन बहुत सारे वीडियोज मिलता रहेगा। सो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर देना, टेलीग्राम में भी आप लोग जरूर से जरूर ज्वाइन कर जाना ताकि आपको टेलीग्राम में सारा अपडेट मिलता रहे। वीडियो बनाने से पहले मैं सबसे पहले टेलीग्राम में शेयर कर देता हूँ, है ना।